तीस वर्षीय जातक हैं, शहर इंदौर के रहने वाले और फूलों का व्यवसाय करते हैं। पिक्चर में आप देख ही रहे हैं, फूल बिखरे हुए हैं, वहीं पे इन्होंने अपना हाथ मुझे दिया है और इनकी चाहत है कि मैं इनका हैंड का एनालिसिस करूँ। हाथ को यदि आप देख रहे हैं तो एक सबसे जो योगकारी जो मुझे सूर्य पर्वत पर लाइन दिख रही है जो काफ़ी डैमेज हो चुकी है। देखिए ये लाइन, ये इनकी सूर्य रेखा है, केतु पर्वत से चलती है और बहुत योगकारी गुण बनाती है। यहाँ पे केतु पे एक मछली भी थी जो अभी नष्ट हो गई है, तो केतु थोड़ा सा गड़बड़ है और इसी कारण ये जो इनकी जो सूर्य की रेखा है, देखिए थोड़ा सा लहराती हुई चलती है और फिर इस तरफ जाती है और यहाँ पे सूर्य पे पहुँच जाती है। तो सूर्य पे पहुँच रही है, सूर्य की रेखा है, बहुत योगकारी है, डैमेज अवस्था में है। इस हथेली में देखने से स्वतः पता लगता है कि जो इनकी कनिष्ठा उंगली है वो सूर्य उंगली के प्रथम पूर्वे तक पहुँच रही है, हाइटेड है। बहुत कम मेहनत करनी पड़ती है, सक्सेस अपने आप मिल जाती है ऐसे लोगों को, ज़्यादा उतार चढ़ाव भी नहीं होता है। अब जब इस हाथ को देख रहे हैं तो आप देखिए ऊपर के ये चारों पर्वत, गुरु, शनि, सूर्य और बुध, ये एक साधारण अवस्था में हैं, क्योंकि माउंट का उभरना, प्लैनेट्स का फूल जाना, बुच, बुच, ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है, सब दब गए हैं प्लैनेट्स। और इसका कारण भी मैं आपको वीडियो में ही बताऊंगा, वीडियो देखते रहिए आप लोग। जो खास चीज़ इसमें जो मुझे अब दूसरी चीज़ जो दिख रही है वो है यही शुक्र का पर्वत एक बहुत अच्छी अवस्था में है। इसके ऊपर बहुत अच्छे ब्लॉक्स बने हुए हैं। ऐसे अगर स्क्वायर ब्लॉक्स बने होते हैं तो व्यक्ति बहुत अच्छी तरक्की करता है और व्यक्ति की जो पत्नी होती है वो भी खूबसूरत मिलती है। अपॉर्चुनिटी लाइंस अच्छी बनी है, लेकिन ये भी अब डैमेज डैमेज अवस्था में है। जो जीवन की रेखा है वो बिल्कुल ठीक जा रही है। अब चलते हैं मंगल के पर्वत पर, यहाँ हमें कुछ नया देखने को मिलेगा। मंगल पर्वत पर दो क्रॉस बिल्कुल स्पष्ट दिख रहे हैं, एक ऊपर भी बना हुआ है। मंगल पर्वत पे ये क्रॉस बने हैं तो सफलता बहुत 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 कठिन हो जाती है। मंगल पर्वत हमें सफलता देता है, उस सफलता को कायम भी रखता है। अब मैं जो आपको दिखाना चाह रहा हूँ, यही मंगल पर्वत पर ये जो लाइफ लाइन है, यहाँ पे देखिए ब्रेक हो गई है और इस प्रकार चल रही है। पूरी ब्रेक नहीं होती है, लेकिन ये बड़ा यव बना है तो ऑलमोस्ट ऐसा लगता है लगभग कि ब्रेक हो गई है और मंगल पे दो क्रॉस है, इसे ही कहते हैं अंगारक योग। इनके हाथ में अंगारक योग लगा हुआ है। इसका एक शांति पाठ होता है उज्जैन में मंगलनाथ मंदिर में बहुत अच्छी 20-25 मिनट की पूजा होती है, गुरुजी कराते हैं, इससे ये दोष ख़त्म हो जाता है। तो इनको मंगल के पर्वत पर सबसे ज़्यादा हलचल है, नेगेटिव नकारात्मक ऊर्जा की, ये अंगारक का रूप है। इनको अंगारक का मैं सलाह दे रहा हूँ कि ये जाएं और अंगारक दोष का निवारण करवाएं। अब यही सूर्य के, सूर्य का जो पर्वत है उस पर ये विशेष लाइन है और ये इनको विकास और सक्सेस सब गारंटीड देगी। ऐसी रेखा लहरदार रेखा होती है, व्यक्ति को दूर दूर की सक्सेस देती है और जो सक्सेस मिलती है वो घर से दूर जाकर ही प्राप्त होती है। पैतृक संपत्ति भी इनको मिली, मिलेगी। और यहाँ पर एक रेखा है जो अभी डैमेज अवस्था में है, यहाँ पे भी इसमें यव पड़ गया है, तो ये विवाद को शो करती है। पैतृक संपत्ति में विवाद जरूर इनको मिलेगा। बुध की रेखा, बुध के पर्वत पर यदि हम चलते हैं तो यहाँ पे भी दो लाइन बनी है मैरिज की, लेकिन ये फलीभूत लाइन नहीं है। इससे हम नहीं कह सकते कि एक मांगलिक योग इनके हाथ में अच्छा बना हुआ है और इनकी मैरिज अभी भी नहीं हुई है। और ऐसी लाइन अगर मैरिज हो भी जाए तो सक्सेस नहीं होती है। जो गृहस्थी का सुख होता है, जो समन्वय स्थापित होता है, वो गड़बड़ हो जाता है। और क्योंकि यहाँ पे भी अंगारक योग हमने देख ही लिया है। इनकी एज है तीस साल और इन्होंने बोला है कि आगे क्या, तो तीस साल के अगर आसपास हम देखते हैं तो यस हमें प्रॉब्लम दिखती है। फिर एक बत्तीस में हमें दिखती है, चौंतीस में भी दिखती है, एक सैंतीस में इनको एक बड़ी प्रॉब्लम ये डेफिनेटली इनके जीवन में आएगी। इक्कीस और बीस के आसपास भी इनको एक प्रॉब्लम है। तो अंगारक योग जो होता है वो हर दो साल, तीन साल, दो साल, तीन साल, जब तक हम अपने प्रारंभिक पैंतीस साल की उम्र तक नहीं पहुंच जाते, बहुत ज़्यादा ये तंग करता है। खैर सक्सेस तो देगा नहीं जब तक आप मंगल का उपाय नहीं कराएंगे। गुरु के पर्वत, ये जो आप लाइनें देख रहे हैं दो, ये योगकारी लाइन है। तो ऐसे व्यक्ति का जो कार्य क्षेत्र होता है वो धार्मिक है। मंदिर के पास इनके फूलों की दुकान है, बड़ा काम है इनका और ये बहुत खुश भी रहते हैं। लेकिन जो जो तरक्की है, जो विकास है, वो कहीं पे फील करते हैं कि वो सैचुरेट हो गया है और वो आगे नहीं बढ़ पा रहा है। यदि हम इनकी यहाँ पर विकास की लाइनें देखेंगे, ग्रोथ की लाइनें जो इस प्रकार बनी होती है, ये बहुत ज़्यादा पिछड़ी अवस्था में है। एक लाइन ज़रूर हमको, हम देख पा रहे हैं, लेकिन अगर दो होती तो अच्छा होता। और जो ख़ास विकास की लाइनें इस क्षेत्र से निकलती है, ये अंगारक के कारण ये ये क्षेत्र गड़बड़ हो गया है। माइंड लाइन इनकी गजब है जो मिडिल मून तक जा रही है, बारीक लाइन है तो दिमाग तो इनका अच्छा चलेगा।
अब जो हार्ट लाइन में, हार्ट लाइन में डेटोरेशन मुझे दिख रहा है, जो इनको करीब 45 के बाद जीवन में आएगा, इस प्रकार से लाइन का फट जाना, स्ट्रेस, टर्मिनल डिसऑर्डर देता है, ऐसी बीमारियाँ जो जीवन भर चलती है, तो इस पर भी इनको काम करना है। फ़िलहाल इनकी उम्र अभी 30 साल है, तो 30 साल में इनको ऐसा कोई नहीं दिख रहा है कि स्वास्थ्य की बड़ी समस्या है। शनि का पर्वत हम देखें संपत्ति का, तो पहला पर्वत बहुत अच्छा बना हुआ है, लंबे लंबे हैं, ये विस्तार देते हैं, इस तरीके के लंबे लंबे फैलेंज विस्तार देते हैं, धन अच्छा कमाते हैं ये और अपने फैमिली के ऊपर भी अच्छा खासा पैसा खर्चा करते हैं, अच्छा प्रबंधन करते हैं। मंगल पर्वत से ही लाइन यहाँ से निकली है और विष्णु सिंबल जो बना है, देखिए विष्णु सिंबल का नष्ट हो जाना, शनि पर्वत पर विष्णु सिंबल है, ये पैसे फंसा देगा और आगे जो पैसे आ रहे हैं आपकी लाइफ में, जो धन आना चाहिए उस पर भी रोक लगा देगा। दो लाइन स्पष्ट बनी हुई है, खड़ी हुई लाइन, तो पैसा तो इनके पास लगातार आएगा, जीवन में प्रत्येक दिन पैसा कमाएंगे। लेकिन ये लाइनें वीक हैं, तो ये जो डिज़र्व करते हैं पैसा, जितना पैसा इनकी किस्मत में है वो इन तक नहीं मिलेगा, लाइनें वीक हैं, इसको भी हमें स्ट्रेंथ देनी पड़ेगी। मनी का ट्रायंगल बहुत अच्छा बना हुआ है यहाँ पे, लेकिन यहाँ से जो रेखा निकली है सूर्य की, उसी पर एक ट्रायंगल बना हुआ है, लेकिन सूर्य की लाइन नीचे डैमेज हो जाने के कारण वो ट्रायंगल भी फट गया है। ये मनी का ट्रायंगल इनका डैमेज अवस्था में है। राहु की लाइनें हैं जो उसमें डैमेज की हुई है। मैं आपको नीले कलर से बना के बताता हूँ। ये एक राहु की लाइन है और यहीं पे आप पास में भी देखेंगे और भी लाइनें हैं जो यहाँ से निकली है और यहाँ पे एक देखिए राहु क्षेत्र में एक बहुत बड़ा डिप्रेशन बना हुआ है। ये डिप्रेशन ये डिप्रेशन इनको आगे नहीं बढ़ने देगा। राहु के क्षेत्र में इस इस प्रकार का डिप्रेशन, और राहु क्यों दे रहे हैं इतना? क्योंकि अंगारक हाथ में लगा हुआ है। अंगारक योग क्या होता है? मंगल और राहु का साथ में बैठ जाना कुंडली में, और ये इतनी ज़्यादा नकारात्मकता दे देता है कि व्यक्ति को भ्रम ही भ्रम उत्पन्न हो जाता है। जिस चीज़ में वो हाथ डालता है उसे सक्सेस नहीं मिलती। मंगल ने पहले ही कह रखा है कि, कि दो क्रॉस लगे हैं तो सक्सेस जैसी ये चाह रहे हैं बड़ा सक्सेस नहीं मिलेगी। जहाँ जीवन के प्रत्येक दिन ये पैसा कमाएंगे, शनि का पर्वत बता रहा है। सूर्य का पर्वत बहुत प्रभावशाली है और लेकिन ये नहीं दे पा रहा है क्योंकि ये सूर्य की रेखा जो बड़ी रेखा थी वो डैमेज अवस्था में है। एक सूर्य की रेखा और भी है इस प्रकार बनी हुई है जो नीचे से गड़बड़ हो गई है क्योंकि यहाँ से राहु लाइन ने इसे काट दिया है, तो ये सूर्य रेखा भी गड़बड़ हो गई है। तो सूर्य को पावर देना है, यहाँ पे राहु का आतंक मचा हुआ है, सूर्य को ग्रस लिया है, क्षेत्र में डिप्रेशन बना दिया है।
और मंगल से नकारात्मक ऊर्जा चली रही है। शुक्र का पर्वत ये इनको पूरी तरह इंश्योर करता है कि सक्सेस मिलेगी, बड़ी मिलेगी। अंगूठे का देखिए नी, नीचे वाला जो भाग है वो थोड़ा सा ऐसा लगेगा कि त्वचा का वहाँ ढीलापना है और वो अंगूठे का बेस पतला है, तो अपने अधिकारों के प्रति सचेत होना पड़ेगा। और इनकी जो सेक्स लाइफ है वो भी अफेक्ट करता है। ये लॉजिकल थिंकिंग के व्यक्ति या साइंटिफिक एप्टीट्यूड रखते हैं। किसी भी बात को तर्क की कसौटी पर कसेंगे, उसके बाद उस पर विश्वास करेंगे। बुद्धा आई बन रहा है, लेकिन ये हम इसे पूरा नहीं कह सकते कि ये पूरा बना हुआ है। तो ये भी अगर अच्छा बन जाता है तो हमें एडिशनल संपत्ति मिलती है। इच्छा शक्ति शानदार है, अंगूठा ऊपर से साफ है। जो अंगारक योग अगर हथेली में लग जाता है मित्रों, तो उससे हमें कैसे कंफर्म पता लगता है? एक तो हमारा मनी का ट्रायंगल डैमेज होता है, और दूसरा हमारा जो पहला मणिबंध है, आइए देखें इनका क्या क्या बोलता है मणिबंध। पहला मणिबंध यहाँ से तो ठीक चला, यहाँ भी ठीक चला, और देखिए अब यहाँ आके ये गायब, यहाँ पे गायब हो गया है, और यहाँ पे ये तकलीफ़ ज़्यादा हो रही है। अब एक पैंतालीस पचास के बाद ये तकलीफ़ देगा पूरा। पैंतालीस पचास पैंतालीस पचास से ये थोड़ा सा डेबिलिटेटेड हुआ है और फिर आगे जाके ये बिल्कुल गायब हो गया है, और इसका कारण है अंगारक योग। तो इनको अंगारक योग का निवारण जरूर करा लेना चाहिए। दूसरी रेखा हमारी संपत्ति की है, वो शनि का पर्वत भी बता रहा है। शनि के पर्वत पे दो लाइन बनी हुई है ये, तो इससे इनको धन तो मिलेगा, साथ ही साथ ऊपर का पूर्वा बहुत अच्छा बना हुआ है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। तो धन तो इनके पास अच्छा आएगा, प्रत्येक दिन मैंने कहा धन कमाएंगे। यही लाइन आगे जाके थोड़ी सी ये भी गायब हो रही है यहाँ पे ये वाले क्षेत्र में, तो धन अभी तो इनके पास में है, आगे थोड़ा सा मुश्किल दिख रहा है। तीसरी लाइन सुख की लाइन होती है, विवाह की लाइन होती है, और यहाँ पे उतनी अच्छा कुछ भी नहीं बना हुआ है। साथ में जहाँ पे हम सुख और विवाह विवाह रेखा की बात कर रहे हैं, वहाँ पे इस प्रकार का नस निकल जाना, नस नहीं दिखनी चाहिए इस एरिया में, ये हमारी खुशियाँ पर ग्रहण लगाती है। साथ में जो हमारे वैवाहिक जीवन है उसमें ये खुशियाँ, उसमें सुख नहीं उठाने देती है। कारण फिर जो इस अवस्था में दिख रहा है, अंगारक योग दिख रहा है। नई पिक्चर लेते हैं और आगे समझते हैं। आउटर मंगल इनका अच्छा बना हुआ है, तो आउटर मंगल अपने सामाजिक पदार्पण, इनके समाज में मिलना जुलना लोगों का, ये सब बहुत अच्छा बना हुआ है, स्ट्रेंथफुल है।
एक रेखा जो है चंद्र पर्वत पे, ये चंद्र का पर्वत है, एक रेखा जो पूरी शनि पर्वत पर पहुंच रही थी, इनकी लक लाइन गायब हो गई है। ये इनको सबसे बड़ा नुकसान है। इस प्रकार की लाइन गायब हो गई पूरी पूरी ऊपर तक, और आगे 35 के बाद फिर ये अब कष्ट देगी। मैं यहाँ पे भी बता चुका हूँ कि सैंतीस में इनको एक बड़ी समस्या का सामना करना है, अगर इन्होंने अंगारक दोष का निवारण नहीं करवाया। कला तो खैर जीवन में इनके पास अच्छी रहेगी। रिंग फिंगर बड़ी है गुरु की फिंगर से, और गुरु की फिंगर देखिए ज़्यादा छोटी हो गई है गुरु की फिंगर, तो इनके जो जुपिटर है उसको भी शक्ति देना है। उंगली का सीधा सीधापन बताता है कि धर्म से जुड़ेंगे, धर्म के काम में लगे ही हुए हैं। मैंने इनकी हथेली का एक लघु विवरण आपको दिया है और ये भी दिखाया है कि अंगारक योग कैसे देखा जाता है। मंगल पे जब डिस्टरबेंस होता है तो हमको सक्सेस में बहुत दिक्कत होती है। सक्सेस कभी स्थायी नहीं होती है। जिस चीज़ से हम बड़ा विकास चाह रहे हैं वो हमारे पास नहीं आता है, उसका कुछ अंश ही हमारे हाथ में आता है। इनकी कनिष्ठा उंगली बहुत अच्छी बनी हुई है, तो इनको चिंता करने की कोई बात नहीं है। केवल इनको एक उपाय करना है, वो है अंगारक योग का निवारण करवाना है। इससे इनके सूर्य शक्तिशाली हो जाएंगे और शनि पर ये जो लॉस हुआ है विष्णु सिंबल का, इससे भी हम उभर जाएंगे। जीवन की रेखा आगे जाके स्मूथ है और सैंतीस चालीस के बाद फिर ये अच्छी तरह दौड़ रही है और फाइन हो रही है। केतु पर डिस्टर्बेंस ज़्यादा है तो केतु का भी एक उप, एक उपाय मैं ज़रूर इनको दूंगा। यहाँ से लाइन जो योगकारी लाइन थी, ये लाइन मोटी हो गई है, तो एक केतु का उपाय अंगारक योग जो इनको लगा हुआ है उसका निवारण करना है। सक्सेस अपने आप इनके हस्तगत हो जाएगी। आशा करता हूँ मित्रों मेरा एनालिसिस आपको पसंद आया होगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते जाइएगा। श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम।